नमस्कार, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ फटी एड़ियों को ठीक करने के घरेलू उपाय। लोग अपने चेहरे का ख्याल रखने के लिए तो कई तरह के जतन करते हैं, लेकिन अपने पैरों का ख्याल नहीं रखते। इस कारण एड़ियों की त्वचा डेड हो जाती है। तेज़ गर्मी, तेज़ ठंड, धूल, मिट्टी, खून की कमी, शरीर में खुश्की बढ़ने और नंगे पैर चलने से हमारे पैर की एड़ियाँ फट जाती है। कभी कभी खान पान में कमी और विटामिन ई की कमी और आयरन की पर्याप्त मात्रा न लेने से एड़ियाँ फट जाती हैं। एड़ियों की देखभाल न की जाए तो इनमें बहुत दर्द होता है और दरारें आने के बाद उसमें से खून निकलना शुरू हो जाता है। आपको चलने में भी बहुत परेशानी हो सकती है। इसे ठीक करने के लिए बाज़ार में अनेक क्रीम और दवाइयाँ मिलती हैं। कुछ घरेलू तरीके भी हैं जिन्हें अपनाकर फटी एड़ियाँ ठीक की जा सकती है। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो घरेलू तरीके। सबसे पहला घरेलू उपाय है, वो है शहद। फटी एड़ी ठीक करने के लिए शहद को अच्छा माना जाता है। आधा कप शहद में पानी मिलाकर करीब 20 मिनट तक उसमें अपने पैरों की एड़ियों को डुबो कर रखें। 20 मिनट बाद पैरों को निकाल लें और साफ तौलिए से पोंछ लें। दूसरा उपाय, नारियल के तेल का प्रयोग। नारियल के तेल को हल्का गर्म कर रात को सोने से पहले एड़ियों पर लगाएं। सर्दियां हैं तो सॉक्स पहनकर सो जाएं। सुबह उठकर पैरों को पानी से धोएं। 10-15 दिन तक करें, एड़ियां मुलायम होने लगेंगी। सरसों का तेल, नहाते समय पैर की एड़ियों की अच्छी तरह सफाई करें। सरसों के तेल से मालिश करने से एड़ियां फटना कुछ दिनों में कम होने लगेगा। चीनी और जैतून के तेल का प्रयोग। चीनी और जैतून के तेल का मिश्रण तैयार कर लें। इस मिश्रण को स्क्रब से पैरों में रब करें। थोड़ी देर बाद पैरों को धो लें। साफ तौलिए से पैरों को पोंछ लें। ऑलिव ऑयल या जैतून के तेल का इस्तेमाल करने से पैर कोमल और मुलायम हो जाते हैं। देसी घी और नमक। देसी घी और नमक को मिलाकर मिश्रण तैयार करें। इस मिश्रण को फटी एड़ियों पर लगाएं। जल्दी फटी एड़ियाँ ठीक हो जाएंगी और पैरों की त्वचा कोमल बनेगी। तो ये था फटी एड़ियों को ठीक करने के कुछ घरेलू उपाय और घरेलू नुस्खे। अब हमारे इस चैनल Gyan Ki Baatein को सब्सक्राइब करें ताकि हेल्थ संबंधित सारी जानकारियाँ आप तक मिलती रहे। धन्यवाद।